हमारा नेक्स्ट आर्टिकल BABA BANDA SINGH BAHADUR जी के बारे में है। Minister of state for culture ने अभी हाल ही में एक इवेंट के दौरान national monument authority in event organise by, इस पूरे इवेंट को नेशनल मॉन्यूमेंट अथॉरिटी ने ऑर्गेनाइज किया था, उसी दौरान एक पोस्टर रिलीज किया गया है जो उनके 306वें जो शहीदी दिवस है उसके पहले ही रिलीज किया गया। 9 जून को उनका शहीदी दिवस होता है। बंदा सिंह बहादुर, जिनका बचपन का नाम लक्ष्मण देव हुआ करता था, जिनका जीवन काल 1670 से सोलह, 1716 के बीच में रहा, ये एक सिख वॉरियर थे, सिख खालसा आर्मी के कमांडर भी थे। महज 15 वर्ष की आयु में इन्होंने अपना घर छोड़ दिया जब ये एक हिंदू सेंट बनना चाहते थे, एक साधु बनना चाहते थे, जहां पर इन्होंने अपना नाम रखा माधो दास। माधो दास इन्होंने नाम लिया खुद के लिए। और नांदेड़ में इन्होंने एक मॉनेस्ट्री भी स्टैब्लिश की गोदावरी नदी के किनारे। 1708 में इनकी मुलाकात गुरु गोविंद सिंह जी के साथ हुई, जहां पर वो उनके शिष्य बन गए और गुरु गोविंद सिंह जी ने उन्हें नाम दिया बंदा बहादुर। इन्होंने जो खांदा है सोनीपत में, वहां पे फाइटिंग फोर्सेस को इकट्ठा किया गुरु गोविंद सिंह जी के बाद और मुगल एम्पायर्स के साथ एक बैटल छेड़ दी। इनका पहला मेजर एक्शन रहा जब उन्होंने 1709 में जो समाना, पटियाला का जो एरिया है वहां पर उस समय ये समाना की लोकेशन थी, उस पर जो मुगल प्रोविंशियल कैपिटल हुआ करती थी उस समय, उस पर अटैक करके उसे कैप्चर किया। फर्दर उन्होंने खालसा रूल को पंजाब में स्ट्रेंथन किया और जो भी एरिया खालसा रूल में आया वहां पे जमींदारी सिस्टम को समाप्त कर दिया गया और प्रॉपर्टी राइट्स दिए गए किसानों को जो खेत की जुताई किया करते थे, जो खेतों पे काम किया करते थे। बंदा सिंह जी को मुगल्स ने कैप्चर कर लिया। 1715-16 के बीच में मुगल्स ने उन्हें काफ़ी लंबे समय तक टॉर्चर किया और बाद में उन्हें जान से मार दिया। इस तरीके से वो शहीद हो गए। मेमोरियल की बात करते हैं, BABA BANDA SINGH BAHADUR वॉर मेमोरियल, ये छापर चीरी में है, मोहाली में, जहाँ पे जो एक बैटल हुई थी छापर, छापर चीरी की, उस बैटल को पोर्ट्रे किया गया है, जिसको लीड किया था मुगल्स की ओर से वजीर खान ने। मई 1710 का ये पूरा वॉर था या बैटल थी। इस डिसिसिव विक्ट्री के बाद जो सिख रूल है वो लाहौर से दिल्ली के बीच में स्प्रेड कर गया था।